Hello guys, welcome back to my channel. तो आज का हमारा टॉपिक है Dark Web और मैं हूं आपका दोस्त Bhasker Verma। तो प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने जो है डिस्कस किया था World wide web के बारे में, यानी इंटरनेट के बारे में, और उसको हमने फर्दर तीन पार्ट्स में डिवाइड किया था एक्सेसिबिलिटी के बेसिस पे, जिसके दो पार्ट्स जो है हमने डिस्कस कर लिए थे। अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर मैं आई बटन में वीडियो का लिंक शेयर कर दूंगा, आप प्लीज़ वो वीडियो देखिए। और उस वीडियो के अंदर मैंने जो है डिटेल में समझाया था Surface web के बारे में और Deep web के बारे में। अभी की जो वीडियो है उसके मैं उसमें मैं आपको बताऊंगा Dark Web के बारे में थोड़ा सा डिटेल के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Dark Web जो है वो कंपैरेटिवली थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है Deep Web के और Surface web से। Surface web वो था आपका जो बिल्कुल ईजी टू एक्सेस था आपके लिए, आप कभी भी सर्च इंजन में उसके बारे में डालिए, किसी भी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन डालिए, उसके इन्फॉर्मेशन जो आपको पहले स्टार्टिंग में जो शो हो जाती है वो Surface web होता है। Deep web वो होता है जो पर्टिकुलर पोर्टल के ऊपर पासवर्ड प्रोटेक्टेड होता है, ठीक है, जिसको एक्सेस करने के लिए आपको किसी ना किसी या तो अकाउंट क्रिएट करने की ज़रूरत पड़ती है, या कोई ना कोई आपसे वो इन्फॉर्मेशन अगर शेयर करेगा तभी आप वो इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं, या आपसे जो पर्सनल आपकी जो इन्फॉर्मेशन होती है, जैसे आपका डिजिटल लॉकर होता है या आपका वॉलेट होता है, ई वॉलेट्स, या आपका पेटीएम फंड्स वगैरह के जो वॉलेट होते हैं, आपका नेट बैंकिंग होती है, ये सब आता है Deep Web के अंदर। आपके गूगल ड्राइव या क्लाउड पे आपने अकाउंट में जो भी डिटेल सेव कर रखी है वो सभी Deep Web के अंदर आता है, यानी वो इन्फॉर्मेशन आप एक्सेस कर सकते हैं। बट Dark Web जो है ज़रा हटके है। क्या होता है कि ये उन सर्वर्स पे सेव नहीं होते जिस पे आपकी सरफेस और Deep Web की इंफॉर्मेशन सेव होती है। इनके लिए डिफरेंट ही सर्वर्स होते हैं Dark Web के लिए, ठीक है। और डिफरेंट सर्वर्स जो होते हैं वो डायरेक्ट सीधा सर्च इंजन्स के थ्रू आप उनसे कनेक्ट नहीं कर सकते। मान लीजिए आपने गूगल डॉट कॉम खोला, Wiki dot com, Yahoo, Bing, आप उन पे कुछ भी इंफॉर्मेशन डालते हैं और आप सोचते हैं कि आप Dark Web के किसी भी सर्वर से कनेक्टेड हो जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। उनके लिए स्पेशल सॉफ्टवेयर्स की रिक्वायरमेंट होती है और स्पेशल परमिशंस की रिक्वायरमेंट होती है, स्पेशल टेक्टिक्स लगा के आप उनके अंदर एंटर कर सकते हैं। और उनकी अलग सी ही वेबसाइट्स होती हैं, अलग ही उनके जो है डोमेन होते हैं। जैसे नॉर्मली आपके dot in, dot com, dot nic, ये वाले आपके डोमेन नहीं होते हैं। एग्जाम्पल के लिए डॉट अनियन एक डोमेन है जो Dark Web की वेबसाइट्स के लिए ही यूज़ होता है। और इन वेबसाइट्स और सर्वर्स से कनेक्टेड होने के लिए लोग जो है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क यानी वीपीएन्स का सहारा लेते हैं। वीपीएन्स का यूज़ क्या होता है कि मान लीजिए आप जिस कंट्री के अंदर रहते हैं उस कंट्री के अंदर कुछ वेबसाइट्स या कुछ सर्वर्स ब्लॉक्ड हैं, आप उन्हें एक्सेस नहीं कर सकते। तो वीपीएन वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क आप यूज़ करके, इस चीज़ को आप यूज़ करके जो है उस सर्वर से कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। इसका मेन काम क्या होता है कि आपके ओरिजिन को छुपा लेता, मास्क कर देता। मान लीजिए वेबसाइट जो है वो आपकी कंट्री में ब्लॉक है, बट आप कनेक्ट हो रहे हैं किसी दूसरी कंट्री के सर्वर से, आपकी कंट्री में वो बैन है बट आप किसी दूसरी कंट्री के सर्वर से कनेक्ट होकर उस इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर सकते हैं, उस वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं। इस तरीके से इन सर्वर्स को, सॉरी, इन dark web के जो सर्वर्स हैं उनको एक्सेस किया जाता है। और सबसे बड़ी चीज़ जो होती है इसके अंदर एनोनिमिटी को मेंटेन करके रखा जाता है, यानी पहचान छुपाई जाती है, क्योंकि आपको पता होगा कोई भी ऐसी चीज़ या कोई भी ऐसा सर्वर वेबसाइट जो आपके कंट्री में ब्लॉक्ड है या बैंड है किसी कारण से कि आप उसे यूज़ नहीं कर सकते, बट फिर भी कोई बंदा उस पर जाता है या उस उसको एक्सेस करने की कोशिश करता है, तो क्या होता है, हर कंट्री के अंदर एक प्राइवेट या पब्लिक जो है अथॉरिटी होती है, एक बॉडी होती है साइबर सेल के नाम से, जो साइबर क्राइम और ऐसी ही कुछ चीज़ों को, ऐसी ही कुछ एक्टिविटी को मॉनिटर करता है और उन पे लगाम लगाता है। इसलिए Dark Web के अंदर कोई भी बंदा अगर एंटर करता है तो उसकी पहचान छुपाई जाती है। कोई भी बंदा Dark Web के अंदर अपनी वेबसाइट बना के करता है, कोई डील करता है, कोई बिजनेस करता है, कुछ भी एक्सवाइजेड करता है, तो उसकी कोई भी पहचान जो है पता लगाना मुश्किल है। इसी वजह से जो ये चीज़ आज भी चल रही है और इसको शट डाउन करना इतना मुश्किल है। इन्हीं रीज़न से जो है Dark Web का यूज़ इलीगल धंधों के अंदर, इलीगल बिजनेसेस के अंदर किया जाता है, जैसे ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो गया, ड्रग डीलिंग, वेपन्स डीलिंग हो गया, कॉन्ट्रैक्ट किलिंग हो गया। इस टाइप की जो बिजनेस हैं या इस टाइप की जो एक्टिविटीज़ हैं उसके अंदर Dark Web का ही यूज़ किया जाता है। क्योंकि अगर Surface web या Deep Web के अंदर इन चीज़ों का, इन एक्टिविटीज़ का कुछ चलन होता है तो साइबर सेल जो है वो उस पर एक्शन ले सकता है और उसको शट डाउन कर सकता है, उन वेबसाइट्स को और उन सर्वर्स को जिन पे इस तरह की एक्टिविटीज़ होती हैं, इस तरह का रिकॉर्ड या डेटा जो है स्टोर होता है। उसके अलावा कोई ड्रग डीलिंग करता है या कॉन्ट्रैक्ट किलर जो है वो एक वेबसाइट के थ्रू अपने कस्टमर्स ढूंढता है, या कोई भी आदमी जो है कॉन्ट्रैक्ट किलर्स को वेबसाइट के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या ड्रग डीलिंग के लिए या वेपन्स जो है आपके हथियार जो होते हैं इलीगल, उनके लिए अगर कोई Dark Web का सहारा लेता है तो ये सारी चीज़ें जो आपको पता ही है इलीगल हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों से जो है बच के ही रहना चाहिए। ऐसे ऐसी चीज़ों के अंदर ऐसा ना हो कि आप जस्ट देखने के लिए उसको एक्सेस कर रहे हैं और आपके ऊपर कोई ख़तरा आ जाए, जो साइबर सेल है हमारे उनके पास आपकी इन्फॉर्मेशन चली जाए या जैसे तैसे वो आपको मॉनिटर कर लें कि आपने ये चीज़ विज़िट की थी, तो कहीं ना कहीं उस चीज़ में आपके भी हाथ जुड़ जाते हैं, तो उससे आपको दिक्कत हो सकती है। सिंस ये चीज़ें साइबर क्राइम से जुड़ी होती हैं, साइबर सिक्योरिटी से जुड़ी होती हैं, तो इन जैसी चीज़ों से जो है दूरी बनाए रखने में ही भलाई होती है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए मैं बैठा हूँ, मैंने लैपटॉप से क्या किया, वीपीएन का यूज़ किया और जैसे तैसे करके टैक्टिक्स लगा के मैं किसी Dark Web के सर्वर से कनेक्टेड हो गया। लेकिन क्या भरोसा है कि जिस सर्वर से मैं कनेक्ट हुआ हूँ, जो वेबसाइट मैं ओपन कर कर रहा हूँ, उस वेबसाइट के थ्रू मेरे लैपटॉप के अंदर कोई ऐसा वायरस डिप्लॉय हो जाए कि मेरा सिस्टम पूरा का पूरा ख़राब हो जाए या मेरा सिस्टम हैक हो जाए। जो भी मैं बैंकिंग एक्टिविटीज़ करता हूँ मेरे लैपटॉप के ऊपर, मैं अपना वॉलेट्स वगैरह मेंटेन करता हूँ या मैं अपने प्राइवेट डॉक्यूमेंट्स जो है सिक्योर करके रखता हूँ, मैं किसी मेरे प्रोजेक्ट के ऊपर ऐसे काम कर रहा हूँ जो जिसका इन्फॉर्मेशन मैं किसी के साथ शेयर नहीं कर सकता क्योंकि वो प्रोजेक्ट अभी रनिंग पे है, वो प्रोजेक्ट अभी डिप्लॉय नहीं हुआ है, वो वो प्रोजेक्ट जो है अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, तो इन्फॉर्मेशन या उसकी जो कोडिंग है वो चोरी होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो इस तरह की चीज़ों से दूरी बनाए रखने में ही भलाई होती है। तो ये था आपका अपना टॉपिक Dark Web. इसके बारे में कोई भी आपका डाउट है, क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें और हाँ, अपने व्यूज़ भी शेयर करना ना भूलें। अगर आपके माइंड में कोई ऐसा टॉपिक है इसके रिलेटेड या इससे डिफरेंट कोई भी टॉपिक है तो आप प्लीज़ कमेंट कर दीजिए और उसके ऊपर मैं जो है नई एक वीडियो लेके आ जाऊंगा। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.